दोस्तों, आज हम जानेंगे किचन के बारे में ज़रूरी टिप्स जो आपकी ज़िंदगी बदल देगी और आपके किचन का काम आसान हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। टिप नंबर वन, आम का, मिर्च का या फिर कोई भी पुराना अचार अगर सूख कर कड़ा हो जाए तो थोड़ा सा सरसों का तेल गुनगुना करके ठंडा कर ले। ठंडा करने के बाद तेल को अचार में डाल दे। इसी के साथ दो चम्मच अचार में सिरका डाल दे। सिरका डालने से अचार खराब नहीं होता, सालों तक चलता है और अचार खाने लायक मुलायम बन जाता है। टिप नंबर टू, अगर लहसुन और प्याज आसानी से छिलना चाहते हैं तो गुनगुने पानी में एक मिनट के लिए लहसुन और प्याज को डुबो कर रख दें। इसके बाद लहसुन को छीले, लहसुन के छिलके आसानी से निकल जाएँगे। गुनगुने पानी से प्याज को निकाल कर काटने से प्याज काटते समय आँखों में आँसू नहीं आएँगे। टिप नंबर थ्री, अगर आप बेसन के लड्डू खाने के शौकीन हैं तो बेसन के लड्डू बनाते समय यदि उसमें थोड़ा सा मूंग दाल का आटा मिला दे और थोड़ा सा नारियल का बुरादा मिला दे तो लड्डू और भी ज्यादा पौष्टिक और टेस्टी बनते हैं। तो इस तरीके से एक बार बेसन के लड्डू जरूर बनाएं। टिप नंबर फोर, आलू का छिलका या फिर आलू का रस आपकी त्वचा पर ब्लीच की तरह काम करता है। तो जब भी किचन में सब्जी काटे तो आलू छीलते समय आलू के छिलके को आंखों के नीचे और चेहरे पर लगा ले। यह आपकी काली पड़ी त्वचा का रंग सुधारता है और चेहरे से दाग धब्बे और झाइयों को हटाता है। आलू के छिलके की तरह आप टमाटर को काट कर भी पूरे चेहरे पर लगा सकते हैं। इससे बिना फेशियल कराए आपका चेहरा हमेशा चमकता रहेगा। टिप नंबर फाइव, अगर घर में टमाटर अधिक है तो टमाटर का सूप बना लें। टमाटर का सूप पीने से त्वचा में चमक आती है और वजन भी तेजी से घटता है। टमाटर आंखों के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। टमाटर, गाजर और चुकंदर को पीसकर इसका जूस पीने से आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। टिप नंबर सिक्स, यदि आपको अक्सर सर दर्द से परेशानी रहती है तो आपको पालक के सेवन से बचना चाहिए और जब भी फोन चलाएं तो चश्मा लगाकर ही फोन चलाएं। अगर सर दर्द हमेशा रहता है तो एक बार आंख के डॉक्टर को भी जरूर दिखाएं। टिप नंबर सेवन, फ्रिज का पानी कभी भी नहीं पीना चाहिए। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी हानिकारक होता है। गर्मियों के दिनों में मटके का पानी पीना चाहिए, इससे पसीना भी कम आता है। मटके का पानी पीने से आपके पूरे शरीर में ठंडक बनी रहती है और मिट्टी के मटके का पानी स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। टिप नंबर एट, अगर आपको वजन कम करना है तो दही में काला नमक और काली मिर्च मिलाकर खाना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा रोज सुबह खाली पेट अजवाइन का पानी, मेथी का पानी या फिर जीरे का पानी पिए।
जीरे, मेथी या फिर अजवाइन को आप रात में भिगो दें और सुबह इसका पानी पिए, आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। टिप नंबर नाइन, गर्मियों में धूप निकलने के कारण चेहरे का रंग काला पड़ जाता है, इसलिए चेहरे पर दही में बेसन और हल्दी मिलाकर लगाना चाहिए। चेहरे पर दही, बेसन और हल्दी लगाने से चेहरे का रंग काला नहीं पड़ेगा और आपका चेहरा साफ और बेदाग हो जाएगा। टिप नंबर टेन, गुनगुने पानी में थोड़ी सी हींग मिलाकर कुल्ला करने से दांत के दर्द में आराम मिलता है। दांतों के बीच लौंग और लौंग का तेल लगाने से भी दांत दर्द में आराम मिलता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही नई-नई जानकारी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।